नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग Northern Lights को समझने की कोशिश करते हैं। आप लोग में से ऐसे बहुत होंगे जिन्हें जिन्हें आपको Northern Lights के बारे में पहले से पता होगा, और ऐसे भी होंगे ना जिन्हें बिल्कुल भी नहीं पता, वो पहली बार सुन रहे हैं। तो यह जो वीडियो है वो उन दोनों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिन्हें पता है उनके लिए भी और जिन्हें नहीं पता है उनको इस वीडियो को देखने के बाद कोई दूसरा वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ने वाली है। तो वीडियो के अंत तक बने रहो, काफ़ी इंटरेस्टिंग है। देखो, उस वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, एक वीडियो बनाने में ना काफ़ी ज़्यादा समय और मेहनत लगती है, और जब आप लोग सपोर्ट करते हो ना लाइक और सब्सक्राइब करके, तो हमें अंदर से मोटिवेशन मिलती है कि और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग के लिए अच्छी कंटेंट बनाया जाए। तो डू सपोर्ट, ओके। अब देखो, आप इस वीडियो को देखो ज़रा, देख लिए है ना इंटरेस्टिंग, काफ़ी ऐसा लग रहा है ना कि कहीं पैराडाइज है, ऐसा अर्थ में ही होता है। आप लोग ज़्यादातर कहाँ देखे होगे, मूवी में देखे होगे, है ना, मैंने भी मूवी में ही देखा है। तो क्या ये रियलिटी में है? हाँ बिल्कुल है, रियलिटी में ऐसा होता है, ठीक है। आप लोग में से जिनको ये पता होगा कि ये क्या है, उनके लाइफ में एक ना एक ड्रीम जरूर होगा कि हाँ कभी ना कभी वो अपनी आंखों से देखे। मेरा भी लाइफ का एक ड्रीम है कि मैं भी अपनी आंखों से इस ऑरोराज को देख पाऊँ, ठीक है। इसको ऑरोराज बोलते हैं। आज हम इस वीडियो में ना इसी को समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये ऑरोराज है क्या, बनते कैसे हैं, ठीक है। इस वीडियो में ऑरोराज के बारे में जानेंगे जानेंगे और साथ में इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि ये जो Northern Lights है वो Ladakh में क्यों दिखा, ठीक है। आप समझ जाओगे जब इस पूरे वीडियो को देखोगे तो। देखो दोस्तों, इसको समझने के लिए सबसे पहले हमें समझना होगा पृथ्वी के बाहर जो एटमॉस्फेयर है उसका स्ट्रक्चर के बारे में, ठीक है। अब देखो, हमारे जो पृथ्वी है ना उसके बाहर ये पांच लेयर है। जैसे पहला है ट्रोपोस्फियर, दूसरा है स्ट्रेटोस्फियर, तीसरा मीजोस्फियर और चौथा थर्मोस्फियर जिसको आयनोस्फीयर भी बोलते हैं, और पांचवा एग्जोस्फीयर। पृथ्वी के सबसे बाहरी सतह यही है, ठीक है, एग्जोस्फीयर। अब देखो, जो हमारा सीरीज चल रहा था ना यूट्यूब पे जो यूपीएससी वाला, तो जब चैप्टर आएगा ना एटमॉस्फेयर का, तो उसमें इस स्ट्रक्चर के बारे में पूरे डिटेल में बताए जाएंगे। इस वीडियो में हमें सिर्फ ना इस वाले लेयर का काम, ठीक है, ट्रोपोस्फियर का। तो चलो देखते हैं। अब देखो फ्रेंड, बात ऐसा है ना कि जो ऑरोराज है वो थर्मोस्फीयर पे दिखते हैं, ठीक है, यानी कि आयनोस्फीयर में, जो आपने अभी अभी समझा, अर्थ का जो एटमॉस्फेयर होता है उसमें थर्मोस्फीयर या उस उसी को आयनोस्फीयर बोलते हैं, उसी में ये देखने को मिलता है। और high altitude regions, high altitude regions करने का मतलब क्या हुआ, जहाँ पे काफ़ी ऊंचाई वाला जगह है, यानी पोल्स वाले इलाके हो गए, ठीक है, अ, जैसे अलास्का हो गया, फिनलैंड हो गया, वहाँ पे ग्रीनलैंड हो गया, वहाँ पे ऑरोराज देखने को मिलेंगे, है ना। अब देखो, इस नॉर्थ पोल पे जब अगर Aurora दिखे तो उसको हम लोग बोलते हैं Northern Lights, ठीक है, या फिर Aurora Borealis, ठीक है। और जब साउथ पोल पे दिखे तब उसको हम लोग बोलते हैं सदर्न लाइट या Aurora australis. अब इसका नाम ना Northern Lights से काफ़ी फेमस है। Aurora को हम ज़्यादातर Northern Lights ही प्रोनाउंस करते हैं। तो ये मत समझना ना कि Northern लाइट जो है कि केवल नॉर्थ पोल पे ही दिखाई देगा, साउथ पोल पे नहीं दिखाई देगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है, दोनों पोल पे दिखाई देते हैं। अब क्यों देते हैं वो तो हम इस वीडियो में समझने वाले ही हैं, लेकिन नॉर्दर्न लाइट क्यों बोलते हैं ये अभी समझ लो। क्योंकि देखो साउथ पोल पे तो इंसान का एग्जिस्टेंस है नहीं, जो है सो नॉर्थ पोल पे है, तो ज़्यादा रिकॉर्ड आप कहाँ पे कर पाओगे? नॉर्थ पोल पे, ऑब्वियसली नॉर्थ पोल पे कर पाओगे as compare to south pole, है ना। तो इसके कारण ही ज़्यादातर इसको फेमस है, इसका नाम जो फेमस है Northern Lights से, ठीक है। अब देखो हम समझने की कोशिश करते हैं कि ये जो है बनते कैसे हैं, ठीक है। देखो सूर्य की बाहरी सतह जिसे कोरोना कहा जाता है, इसका टेम्परेचर 500,000 डिग्री सेंटीग्रेड का होता है और इसका टेम्परेचर वेरी हाई होने के कारण हाइड्रोजन एटम और हीलियम एटम वाइब्रेट करने लगते हैं। एटम्स की एनर्जी काफ़ी ज़्यादा होती है, जिसके कारण इसके इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स अपने सेल को छोड़कर प्लाज्मा गैस के रूप में बाहर निकलने लगती है। अब इसी प्लाज्मा के गैस के तूफान या सोलर विंड या फिर सोलर फ्लेयर जनरेट हो जाती है, जो कि चार्ज पार्टिकल्स होते हैं, और यही चार्ज पार्टिकल्स पृथ्वी के एटमॉस्फेयर से टकराती है। अब आपको पता ही होगा कि पृथ्वी के एटमॉस्फेयर में पहले से ही बहुत सारे गैस पार्टिकल्स मौजूद होते हैं, जैसे ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, है ना। तो सन से निकलने वाले जो पार्टिकल्स है, जब अर्थ के पार्टिकल्स से टकराती है तब लाइट के फॉर्म में एनर्जी रिलीज होती है, ठीक है। और यही लाइट डिफरेंट डिफरेंट रंग की होती है, जैसे ग्रीन ऑरोराज कहीं बन रहा है तो इसका मतलब है कि वो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल से टकरा रही है। अगर कहीं रेड ऑरोराज बन रही है तो इसका मतलब है कि वो हाई ऑल्टीट्यूड वाले ऑक्सीजन एटम से टकरा रही है। ये डिपेंड करता है कि सन से जो रेडिएशन निकल रही है, यानी कि सन पार्टिकल्स निकल रहे हैं, सोलर फ्लेयर निकल रहे हैं, उसका इंटेंसिटी कितना है। जितना ज़्यादा होगा ना ऑरोराज उतना ही ज़्यादा इफेक्टिव होगा, ठीक। Aurora पृथ्वी के हर जगह पे नहीं बनता है, तो सवाल उठता है कि तब कहाँ बनता है? तो पृथ्वी के पोल्स पे बनता है, ठीक है। लेकिन पोल पे कैसे बनना तो हर एक जगह चाहिए ना, पोल्स पे ही क्यों? तो होता ऐसा है ना फ्रेंड कि पृथ्वी के पास भी खुद का मैग्नेटिक फील्ड है। अब आप अगर चाहते हो ना कि मैग्नेटिक फील्ड पृथ्वी के पास कैसे होता है, ठीक है, तो क्या कारण है कि अर्थ के पास भी मैग्नेटिक फील्ड है? तो इस पे आप कमेंट कर दो, इस पे अगर वीडियो चाहिए तो मैं इस पे भी वीडियो बना दूंगा, ठीक है। अब देखो, पृथ्वी के पास जो मैग्नेटोस्फीयर है उसमें मैग्नेटिक फील्ड होता है, तो जब टकराती है सोलर फ्लेयर अर्थ के एटमॉस्फेयर से तो वहाँ पार्टिकल्स बहुत सारे होते हैं। अब ये चार्ज पार्टिकल्स सीधा सीधा डिफ्लेक्ट हो जाते हैं पोल्स पे, ठीक है, जिससे कारण हमको इस तरह का ऑरोराज यानी कि लाइट्स हमें दिखने देखने को मिलती है पोल्स पे ही, बाकी और जगह पे देखने को नहीं मिलता। फ्रेंड्स, ऑरोराज जो है वो इस वाले इलाके यानी कि जो पोल्स आप देख रहे हो ना, दोनों पोल्स पे देखने को मिलती है, ये तो आपको पता चल गया। तो कुछ देश हैं जैसे कि ग्रीनलैंड है, अलास्का, फिनलैंड है, नॉर्वे और साइबेरिया, और भी बहुत सारे देश हैं जहाँ पे हमें ये देखने को मिलता है। लेकिन आ, सोचने वाली ये बात है कि अब जो है पोल्स पे ना दिख कर ये कहीं-कहीं अमेरिका वाले पार्ट में, कहीं आप यूके देख लो, ठीक है, आप इस वाले पार्ट में भी कहीं-कहीं देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो उसी में से एक घटना हुआ ते बाईस और तेईस अप्रैल को इंडिया के जो Ladakh वाले रीजन है ना, यहाँ पे ऑरोरास देखे गए, ठीक है। तो आखिर ये हुआ कैसे? अगर आप ये समझ चुके हो कि ऑरोरास बनते कैसे हैं तो आपको बिल्कुल भी कठिनाई नहीं होने वाली है ये समझने में कि Ladakh में कैसे दिखा या फिर और कहीं-कहीं जगह में और देश में जो दिख रहे हैं वो ऐसा क्यों हो रहा है। वैसे ये मे भी हो सकता है कि क्रिटिकल बातें हों, लेकिन इसको पहले हम लोग समझते हैं, उसके बाद आके डिस्कस करते हैं। तो देखो, जैसा कि मैंने बताया था कि सन से जो फ्लेयर आते हैं, स्ट्रॉम जो आते हैं, अगर उसका इंटेंसिटी काफ़ी हाई हो, मतलब अगर सन का पार्टिकल्स, चार्ज पार्टिकल्स काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में अगर अर्थ के पास आ रही है, ठीक है, तो ऐसा हो सकता है कि सन का पार्टिकल्स काफ़ी ज़्यादा बल्क मात्रा में अगर अर्थ के पास आ रही है तो कुछ पार्टिकल्स डिफ्लेक्ट तो होंगे नॉर्थ पोल पे, लेकिन कुछ ऐसे भी पार्टिकल होंगे जो उसके नॉर्थ पोल के आसपास से स्प्रेड हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि उसका इंटेंसिटी बढ़ गया। अब ये पूरा फेनोमेना ना उसकी इंटेंसिटी पे डिपेंड करता है, उस, उसका अमाउंट पे डिपेंड करता है कि सन का जो फ्लेयर है वो कितना ज़्यादा हाई है, ठीक है, जिसके कारण हमें और भी अलग-अलग देश में दिखाई देता है। इस, इसी घटना में हमारे Ladakh में भी देखने को मिला, ठीक है। सन में बहुत सारे डार्क स्पॉट होते हैं जिसको हम लोग कोरोनल मास इजेक्शन बोलते हैं। अब ये कोरोनल मास इजेक्शन क्या होता है, क्योंकि देखो अब बाहर वाला जो टेम्परेचर है सन का वो काफ़ी ज़्यादा हाई एनर्जी वाले होते हैं ना, वाइब्रेट काफ़ी करते हैं। तो जब वाइब्रेट करेंगे उसमें से एनर्जी लॉस होगा, ठीक है, मास इजैक्यूएट होगा। अब मास इजैक्यूएट होगा यानी वो किस फॉर्म में होगा? ऑब्वियसली मैंने पहले बताया कि वो फ्लेयर के फॉर्म में होंगे, जिसको हम लोग सन फ्लेयर्स बोलते हैं। अब वही पार्टिकल्स, चार्ज पार्टिकल्स ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट में निकलने लगते हैं सन से। अब जिसका अमाउंट ज़्यादा होगा तो ऑब्वियसली क्या होगा कि उसका मैग्नेटिक फील्ड से भी बाहर कहीं ना कहीं किसी और विदेश में हमें देखने को मिल जाएगा।
तो इस पर सवाल उठता है कि क्या हमारा जो अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है वो कमज़ोर हो रहा है? तो ऐसा हो भी सकता है। साइंटिस्ट को इस पर काफ़ी सीरियस रिसर्च करना चाहिए कि क्या ऐसा हो रहा है और हो रहा है तो क्यों हो रहा है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो क्या अपने तक ही रखोगे इसको सीमित? दोस्तों को भी शेयर कर दो और भी लोग जानेंगे इसके बारे में कि हाँ ऑरोरास भी होते हैं, ऑरोरास कैसे बनते हैं, ठीक है। अब देखो ऑरोरा से रिलेटेड यहाँ पे एक क्वेश्चन दिख रहा होगा आपको, जो कि N V S T G T science के एग्जाम में सेमेस्टर टू पेपर में पूछा गया था 2019 में, ठीक है। क्वेश्चन क्या है कि द Aurora यानी कि Northern Lights और southern light are cause indirectly by, पहला option human made electromagnetic fields, दूसरा option the motions of the planets around the sun, तीसरा ऑप्शन द जियोमैग्नेटिक विंड, चौथा ऑप्शन सोलर फ्लेयर। तो सोलर फ्लेयर्स के बारे में काफ़ी ज़्यादा जिक्र सुने होंगे वीडियो में। तो क्या बोल रहा है कि Aurora इनडायरेक्टली किसके कारण बनता है? तो सोलर फ्लेयर्स के कारण बनता है ऑब्वियसली, ठीक है। तो वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।